हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। सुबह खाली पेट एक इलायची खाने से जड़ से ख़त्म हो जाते हैं ये पांच रोग। कौन से रोग, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और अपने परिवार के लोगों के साथ शेयर भी करना ताकि उन्हें भी इस जानकारी का पता चल सके और वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी क्लिक करना है ताकि आपको मिल सके नए नए वीडियो सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। इलायची का सेवन आमतौर पर मुँह को साफ करने के लिए अथवा मसाले के रूप में किया जाता है। वहीं स्वादिष्ट पदार्थों का जायका बढ़ाने के लिए उनमें इलायची को डाला जाता है। हालांकि इलायची खाने के वैसे बहुत सारे फायदे होते हैं, लेकिन अगर आप इसे सुबह खाली पेट खाएंगे तो आपके स्वास्थ्य को कौन-कौन से फायदे मिलेंगे, आज हम आपको इस वीडियो में इसी के बारे में बताने जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं। नंबर एक, पेट की बीमारी दूर करे। नियमित रूप से रोजाना सुबह खाली पेट एक इलायची खाने से मतली, एसिडिटी, पेट फूलना, पेट में गैस बनना, भूख की कमी, कब्ज व अन्य सभी पेट की समस्याएं दूर हो जाती है। इसीलिए अगर आपको पेट से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप सुबह खाली पेट एक इलायची जरूर खाएं। नंबर दो, दांतों के लिए लाभदायक। इलायची चबाने से आपके मुंह की दुर्गंध दूर होती है। इसीलिए जब आप सुबह खाली पेट इसका सेवन करेंगे तो आपके सांसों की बदबू दूर होगी, साथ ही गले में किसी भी प्रकार का संक्रमण नहीं होगा, साथ ही मुंह में छाले भी नहीं होंगे। नंबर तीन, दिमाग मजबूत करे। दिमाग को मजबूत करने, आंखों की रोशनी को बढ़ाने, याददाश्त बढ़ाने में इलायची बहुत ही मददगार है। अगर आप रोजाना सुबह खाली पेट एक इलायची खाएंगे और ऊपर से अगर आप एक गिलास दूध भी पी लेंगे तो इससे आपकी याददाश्त तेज होगी, आंखों की रोशनी बढ़ेगी और दिमाग स्वस्थ और मजबूत बनेगा। नंबर चार, दिल की रक्षा करे। इलायची में मौजूद खनिज तत्व आपके दिल की रक्षा करने में सहायक होते हैं, आपके दिल को स्वस्थ रखते हैं और बीमारियों से बचाते हैं। और दोस्तों नंबर पाँच है, शरीर में खून की कमी को दूर करे। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आप रोजाना सुबह खाली पेट एक इलायची खाएं और हो सके तो एक गिलास गर्म गुनगुना दूध भी पिएं। आप ऐसा रात को सोने से पहले भी कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपके स्वास्थ्य को यही फायदे मिलेंगे। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप इलायची का सेवन करेंगे तो आपकी किडनी स्वस्थ रहेगी, आपके शरीर में मौजूद गंदे पदार्थों को बाहर निकालने में यह सहायता करती है।
मोटापे को कंट्रोल करती है, आपकी पाचन शक्ति को मजबूत बनाने में सहायक होती है। इतना ही नहीं, अस्थमा के रोगियों के लिए यह बहुत ही फायदेमंद होती है। इसके अलावा यह आपके शरीर की कैंसर से लड़ने की क्षमता बढ़ाती है। अगर आपको सर्दी की वजह से गले में खराश हो रही है और बहुत दर्द हो रहा है तो आप इलायची का सेवन करें और फिर गुनगुना पानी पी लें। ऐसा करने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। और हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें, इंसान को कभी भी अचानक हिचकी आने लगती है। हिचकी की कोई भी दवा नहीं होती, इसे केवल प्राकृतिक तरीके से बंद किया जा सकता है। अगर आपको बहुत देर से लगातार हिचकी आ रही है तो आप इसे बंद करने के लिए एक इलायची को अपने मुंह में चबाएं। ऐसा करने से कुछ ही देर में आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। इसके अलावा अगर किसी का जी मचल रहा है, उल्टी आने जैसा महसूस हो रहा है और मुंह का स्वाद खराब हो चुका है तो वह इलायची चबाए। ऐसा करने से वह थोड़ी ही देर में अच्छा महसूस करेगा। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप इलायची का सेवन करते हैं तो यह आपकी चिंता को दूर करती है। कई बार आप खुद को अकेला महसूस करते हैं और लगातार ऐसा होने से आप डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। इसीलिए टेंशन मुक्त रहने के लिए आप इलायची को चबाएं या फिर आप इलायची वाली चाय भी पी सकते हैं। ऐसा करने से तनाव छूमंतर हो जाता है, यानी कि टेंशन दूर भाग जाती है। तो देखा दोस्तों आपने कि इलायची का सेवन हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना लाभदायक होता है। तो आप भी इलायची का सेवन जरूर करें। यदि आपको इस वीडियो से कोई जानकारी मिली है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको मिल सके नए नए वीडियो सबसे पहले।